Top and Best category में हमने smartphone का वीडियो बनाया है, laptop का वीडियो बनाया है, wireless, neckband, earphone का भी वीडियो बनाया है तो smart watches का क्यों नहीं? क्योंकि आज किस वीडियो में हम बाते करने वाले हैं कुछ top 5 best smart watches के वारे में परा पसंद आता है, तो लाइक जरूर कर देना, और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, तो subscribe जरूर कर देना So, hello दोस्तों, नमस्कार, welcome back to the world of tech So, वीडियो सुरू करने से पहले हम दो कुछ basic criteria रखाएं कि smart watch जो 5000 के अंदर आता है उसमें minimum क्या-क्या criteria होना चाहिए, उसमें minimum Bluetooth calling होना चाहिए, minimum 5 days का battery backup होना चाहिए 100 plus watch faces होना चाहिए, और हर sensor होना चाहिए, जैसे कि heart rate sensor, SPO2 sensor और जो हमारे ये top 5 वाला वीडियो है, उसमें मैंने rank किया है from 5th number to the first number So, हमारे जो 5th number का smart watch होना चाहिए, वो आता है noise की तरफ से, noise color fit pro 4 और अगर इसके कुछ specifications के बादे बात करें, आपको इसमें 1.72 इंचिस का display देखने को मिल जाता है जिसमें 500 nits का pick brightness आता है, आपको इसमें Bluetooth calling का भी support मिल जाता है 150 plus watch faces भी देखने को मिल जाता है, 100 sports mode भी देखने को मिल जाता है इसके बैटरी backup है, वो approximately 7 days का है और अगर इसके pricing के बारें बात करें, इसके प्राइस आता है, वो approximately 3300 के करीब आता है दोस्तों ये मतलब हमें जो 5th number का smartwatch था, खाली उसमें ही normal display आता है बाकी के हमेर जो 4 smartwatches है, उसमें AMOLED display आता है इसमें आपको 5 days का battery backup ही मिलने वाला है और इसमें always on display भी आता है और अगर इसके pricing के बारें बात करें, इसके प्राइस आता है, वो approximately 3800 के करीब आता है तो दोस्तों हमेरे थार्ड नंबर का smartwatch है, वो आता है डीजो की तरफ से 10 days का battery backup भी देखने को मिल जाता है, इसमें आपको always on display भी देखने को मिल जाता है और अगर इसके pricing के बारें बात करें, इसके प्राइस वो भी approximately 3800 के करीब आता है अब हमारे जो second number का smartwatch है, वो आता है OnePlus की तरफ से हाँ दोस्तों ये OnePlus की तरफ से आता है, जो है OnePlus Nord Watch और अगर आप एक OnePlus lover हो, तो आपको ये वारा smartwatch बहुत amazing लगने वाला है क्योंकि अगर इसके specifications के बारें बात करें, आपको इसमें 1.78 inches का AMOLED देखने को मिल जाता है इसमें Bluetooth calling का भी support है, इसमें 100 plus watch faces भी देखने को मिल जाता है इसमें आपको 105 sports mode आता है, इसमें आपको 10 days का battery backup easily मिल जाता है इसमें आपको always on display भी देखने को मिल जाता है, और अगर इसके pricing के बारें बात करें, इसके जो price जाता है वो approximately 5000 के करीब आता है और दोस्तों हमारा जो first number का smartwatch है, वो आता है Realme की तरब से, Realme Watch 3 Pro जो एक सहीं में एक amazing smartwatch है क्योंकि अगर इसके specifications के बारें बात करें, आपको इसमें 1.78 inches का AMOLED display देखने को मिल जाता है, इसमें भी आपको Bluetooth calling का support मिलता है 100 plus watch faces भी देखने को मिल जाता है, 110 plus sports mode भी देखने को मिल जाता है, इसमें आपको 10 days का battery backup भी देखने को मिल जाता है इसमें आपको always on display भी देखने को मिल जाता है, और अगर इसके pricing के बारें बात करें, इसका जो price है वो approximately 5000 के करीब आता है So दोस्तों यही था कुछ top 5 best smartwatches जो 5000 के अंदर आते हैं, और इन सब smartwatches का link आपको description में मिल जाएगा, आप simply one बार चेकाउट कर सकते हैं So today's video is ending up here, अगले वीड़ वानदाः, do that, that makes you awesome and take care